हाँ तो कैसे हैं आप सब? आज ये वीडियो थोड़ा डिफरेंट होने वाली है, अलग होने वाली है। बेसिक यहाँ हम आपको बताने वाले हैं कि LCM निकालना आप कैसे सीख सकते हैं। डिफरेंट इसलिए होने वाली है कि यहाँ पे आप एग्जाम्पल देख पा रहे होंगे कि हर एग्जाम्पल अलग अलग है ना, डिफरेंट है, तो हर एग्जाम्पल में आपको अलग सीखने को मिलेगा। और यहाँ पे ये आप तीसरा एग्जाम्पल देख रहे होंगे, ये जरा हटके है और ज्यादा ही डिफरेंट है, जिसमें बच्चे अधिकतर गलती करते हैं और आंसर निकालने में गलतियां करते हैं, जिससे उनके नंबर कटते हैं और भविष्य में बहुत दिक्कत जाती है। जो अभी बड़े बच्चे हैं वो भी गलती कर देते हैं, ठीक है। तो आपको क्या करना होगा, वीडियो एंड तक वॉच करना होगा, बीच में आपको नहीं भागना है, नहीं तो आप पछताएंगे और आप सोचते ही रहेंगे कि अरे यार LCM निकालना नहीं बनता। लेकिन अगर आप इस वीडियो को पूरा वॉच करते हैं तो मैं उम्मीद करूंगा कि आप किसी भी वीडियो को देखना जरूरी नहीं समझेंगे, इसी में आप सीख जाएंगे। तो स्टार्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पे आप देखें कि पहला एग्जाम्पल मैं आपको सिखाते हैं। तो पहला एग्जाम्पल आपका क्या है, लिख लेते हैं। देखो यहाँ पे है दो, चार और छह, और आपको इस प्रकार से लाइन खींचना है और एक इस प्रकार से लाइन खींच लेना है। यहाँ पे आपको सबसे पहले ये समझना है कि इसको किस प्रकार से किया जाता है आखिरकार, है ना। तो आपको याद रखना है कि पहले छोटी संख्या से काटना है, फिर बड़ी संख्या से काटना है। लाइक मान लो ये दो से पहले कट रही है तो पहले आपको दो से काटना है, फिर तीन से काटना है, फिर चार से, है ना। पहले आपको छोटी संख्या से काट के देख लेना है, अगर नहीं कटती है तो फिर बड़ी संख्या में जाना है। तो यहाँ पे हम आपको सिखाते हैं। जैसे लाइक यहाँ पे अपन दो से काटेंगे तो दो कम दो और दो दूनी चार और दो तीन छह, ठीक है। तो यहाँ पे आपके दो से सभी में भाग आपका चला गया। अब यहाँ पे आप देखेंगे कि अब हम भाग किसमें, किस से दें, है ना, कि दो से दें कि तीन से दें। तो आपके मन में ये डाउट आ रहा होगा। मैंने क्या बताया, पहले आप छोटी संख्या से काटेंगे फिर बड़ी संख्या से काटेंगे। तो पहले अपन दो को काटेंगे, तो क्योंकि दो आपका छोटा होता है, एक तो आपको कट चुका है तो पहले आप दो कम दो और ये तीन आपका जहीं का तहीं रहेगा। अब आप यहाँ पे तीन से काटेंगे, ये एक कम एक, एक कम एक और तीन कम तीन। और आपको बता दिया जाए कि जब यहाँ पे एक एक आ जाता है तो फिर भाग देने की कोई जरूरत नहीं रहती है। और फिर आपको LCM इस प्रकार से निकाला जाता है कि जो आपके यहाँ पे गुणनखंड आए हैं यानी कि फैक्टर, इनका आपस में गुणा किया जाता है। देखो दो गुणे दो गुणे तीन, इन्हीं को हमने लिख लिया है यहाँ पे। अब यहाँ पे इनका आपस में गुणा करेंगे तो क्या आएगा, देखो दो दूनी चार और चार ती बारह, तो इनका LCM क्या हो जाएगा इस वाले एग्जाम्पल का बारह। तो भाई मेरे इस प्रकार से LCM निकाला जाता है। तो यहाँ पे अपन दूसरा एग्जाम्पल आपको सॉल्व करके दिखाएंगे। देखो लिखा है बीस, तीस और पैंतालीस। इसमें आपको बिल्कुल नया सीखने को मिलेगा और बिल्कुल हटके मिलेगा कि आपके सभी प्रकार के डाउट क्लियर होने चाहिए। तो पहले आप यहाँ पे दो से काट के देखेंगे, अगर एक भी संख्या दो से कटेगी तो आप काटेंगे, ये आपको याद रखना है। ये नहीं कि तीनों कटना चाहिए जब ही आप दो से काटें, ये आपको ध्यान रखना चाहिए। एक भी कटे लेकिन आपको पहले छोटी संख्या से काट के देख लेना, अगर एक, एक भी कटती है तो भी आपको काटना है, ठीक है। तो यहाँ पे अपन दो से काटेंगे तो दो कम दो और ये आपका जीरो का जीरो आ जाएगा। फिर दो को इससे काटेंगे, देखो दो कम दो, दो पंचे दस, और फिर यहाँ पे आप देखें कि दो से पैंतालीस आपका नहीं कटेगा तो ये आप जहीं का तहीं लिख देंगे और फिर इस प्रकार से लाइन खींच देंगे। फिर आप यहाँ पे दो से काटेंगे क्योंकि आपका दस कटेगा, है ना। ये नहीं आपको कि सभी कटना चाहिए, एक भी अगर कटती है तो आपको पहले काट लेना है, पहले छोटी संख्या से, ये आपको याद रखना है। इसलिए हमने इस प्रकार का आपके सामने एग्जाम्पल रखा हुआ है कि आप हर प्रकार के डाउट अपने मन से हटाते जाएं, साफ करते जाएं कि आपको दूसरी वीडियो देखना ना पड़े, ठीक है। तो दो पंचे दस और आपका पंद्रह कटेगा नहीं तो ये जहीं का तहीं रहेगा और पैंतालीस भी जहीं का तहीं रहेगा। अब यहाँ पे आप या, ये देखेंगे कि यहाँ पे पांच है, यहाँ पे पंद्रह है और यहाँ पे पैंतालीस है। तो आपके मन में एक बात जरूर आई होगी कि यहाँ पे हम पहले पांच से काट दें क्योंकि पांच कम पांच, पांच ती पंद्रह और पनम पैंतालीस। नहीं भाई, आप यहाँ पे तीन से काटेंगे क्योंकि आपका यहाँ पे पंद्रह भी तीन से कट रहा है और पैंतालीस भी आपका तीन से कट रहा है। फिलहाल ये बस नहीं कट रहा है तो ये आपको बाद में काटना है। इस प्रकार से भी ध्यान दिया जाता है। तो तीन से काटेंगे, देखो पांच तो कटेगा नहीं तो जहीं का तहीं रहेगा, और ती पांचे पंद्रह और तीन कम तीन और ती पांचे पंद्रह। अब आप यहाँ पे फिर तीन से काटेंगे, है ना। क्यों काटेंगे? क्योंकि आपका पंद्रह तीन से कट रहा है इसलिए आप काटेंगे। पांच से सभी संख्याएं कट रही हैं लेकिन हम नहीं काटेंगे, पहले छोटी संख्या से काट के देखेंगे, अगर नहीं कट रही है तो फिर बड़ी संख्या में जाएंगे, है ना। ये हमने आपको सिखाया हुआ है। तो तीन से काटेंगे, देखो पांच कम पांच रहेगा और ये आपका जहीं का तहीं दोनों रहेंगे, इसको काटेंगे तो ती पांचे पंद्रह आएगा ना। फिर आप लाइन खींचेंगे। अब यहाँ पे आप देखें कि पांच से अगर काटेंगे तो तीन तीनों कट जाएंगे क्योंकि आपके पास कोई चारा ही नहीं है, आप पांच से ही काट सकते हैं, है ना। तो पांच कम पांच, पांच कम पांच और पांच कम पांच। और हमने आपको क्या बताया, अगर नीचे एक एक आ जाए तो फिर काटने की जरूरत नहीं रहती है और इनका आपस में गुणा कर लें तो LCM आपका निकल के आ जाएगा। तो कर लेते हैं, देखो लिख लेते हैं पहले ये अपन ने लिख लिया। देखो दो दूनी चार और चार ती बारह और बारह का बारह बाई चौदह बारह ती छत्तीस और छत्तीस गुणे पांच कर लेंगे तो छह पंचे तीस हो जाएगा, हासिल आएगी आपकी तीन और पांच का पांच, पाँच दस, पाँच तीन पंद्रह और पंद्रह तीन अठारह, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा एक सौ अस्सी। तो इस वाले एग्जाम्पल का आपका आंसर क्या आएगा एक सौ अस्सी। तो अब हम आपको ये वाला एग्जाम्पल सॉल्व करके दिखाते हैं, ये अलग क्यों है ये आपको सिखाने वाले हैं। तो पहले लिखेंगे तीन, सात और तेरह और इस प्रकार से लाइन खींच लेंगे। अब आप यहां देखेंगे पहले तीन से ही काटेंगे। क्यों काटेंगे? क्योंकि आपने, हमने आपको क्या बताया था, पहले छोटी संख्या से काटेंगे, चाहे केवल एक ही क्यों ना कटे। तो तीन कम तीन, सात नहीं कटेगा तो ये छोड़ देंगे, फिर तेरह लिख देंगे। फिर आप यहाँ पे सात से काटेंगे, है ना, यह हमने आपको, अब आप समझ गए होंगे मेरी फीलिंग, मैं आखिरकार क्या कहना चाहता हूं। तो फिर आप तेरह से काटेंगे, है ना, क्योंकि तेरह तेरह से ही कटता है, सात सात से ही कटता है, तीन तीन से ही कटता है। ये आपका जाइन कतई और तेरह कम तेरह। और मैंने आपको बताया था अगर ये हमारा एक एक आ जाए तो फिर काटने की जरूरत नहीं रहती, भाग देने की जरूरत नहीं रहती। और हमने आपको क्या बताया था, LCM निकालने के लिए इनका आपस में गुणा किया जाता है। सर यहाँ पे तो ये संख्या यही वाली आ गई है, ये कैसा चक्कर है, ये कैसा चीज है, मुझे समझ आइए, समझाते हैं। तो देखो यहाँ पे सभी डिफरेंट संख्या हैं, ठीक है, डिफरेंट तो है ही है, साथ ही साथ में ये एक से कटेंगी सभी या वो खुद से कटेंगी। जैसे तीन एक से भी कटेगी और तीन से कटेगी, सात आपका एक से भी कटेगा और सात से केवल कटेगा, और तेरह एक से कटेगा और वो खुद से कटेगा यानी कि तेरह। तो जब ऐसी संख्या आपके सामने आए तो आपको ऐसा करने की कोई जरूरत नहीं है, इन्हीं का आपस में आपको गुणा कर देना है। कब करना है, जब वो एक से कटें या वो स्वयं से कटें, ठीक है। तो इस प्रकार की कंडीशन में आपको ऐसा करना है, आपस में ही गुणा कर देना है और इस प्रकार का भाग देने की जरूरत नहीं है। तो ये आप समझ गए होंगे, तीन गुणे सात करेंगे, गुणा तेरह करेंगे और आपका LCM आ जाएगा। तो कर लेते हैं, तो सात ती इक्कीस, ठीक है, और इक्कीस गुणे कर लेते हैं तेरह। तो देखो तीन कम तीन आएगा और तीन दूनी छह आएगा, एक का गुणा एक कम एक और दो कम दो, तीन सात दो। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा दो सौ तिहत्तर। तो इस वाले एग्जाम्पल का आंसर क्या आया दो सौ तिहत्तर। तो आप यहाँ पे ये सीख चुके हैं कि LCM कैसे निकाला जाता है, हर प्रकार के आपके डाउट क्लियर हुए हैं भाई मेरे। तो अगर आपको वीडियो तन्नी सी भी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है, कमेंट करना है और चैनल में अगर नए हो तो सब्सक्राइब करना है। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय।